नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फ्री में। देखिए, आज मैं आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट current affair लेकर आया हूँ, जो कि परीक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इससे पहले मैंने सेम एक ऐसी वीडियो बनाई थी जिसमें कुछ मिस्टेक होने के कारण मैं यह वीडियो दोबारा लेकर आया हूँ। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन के बटन को जरूर दबाएं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, भारत के राष्ट्रपति कौन है? भारत के राष्ट्रपति कौन है? तो उत्तर होगा रामनाथ कोविंद। भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद है, जो कि चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। क्वेश्चन नंबर दो, भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? भारत के उपराष्ट्रपति कौन है? तो उत्तर होगा वेंकैया नायडू, जो कि तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं। क्वेश्चन नंबर तीन, भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? भारत के मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो उत्तर होगा भारत के मुख्य न्यायाधीश दीपक मिश्रा हैं, जो कि पैंतालीसवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं। क्वेश्चन नंबर चार, भारत का मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो उत्तर होगा भारत का मुख्य चुनाव आयुक्त ओम प्रकाश रावत है। क्वेश्चन नंबर पाँच, भारत का रेल मंत्री कौन है? तो उत्तर होगा पीयूष गोयल। भारत का रेल मंत्री पीयूष गोयल है। क्वेश्चन नंबर छः, रेलवे बोर्ड का चेयरमैन कौन है? तो उत्तर होगा रेलवे बोर्ड का चेयरमैन अश्वनी लोहानी है। क्वेश्चन नंबर सात, खेल मंत्री कौन है? तो उत्तर होगा राज्यवर्धन सिंह राठौर। खेल मंत्री राज्यवर्धन सिंह राठौर हैं। क्वेश्चन नंबर आठ, भारत का रक्षा मंत्री कौन है? तो उत्तर होगा निर्मला सीतारमन। भारत का रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन है। क्वेश्चन नंबर नौ, सेबी का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा सेबी का अध्यक्ष अजय त्यागी है। अगर हम बात करें सेबी की फुल फॉर्म की, तो सेबी की full form Securities and Exchange Board of India होती है। क्वेश्चन नंबर दस, नीति आयोग का उपाध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा नीति आयोग का उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नीति आयोग का सीईओ कौन है? तो उत्तर होगा अमिताभ कांत। नीति आयोग का सीईओ अमिताभ कांत हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, लोकसभा का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा सुमित्रा महाजन। क्वेश्चन नंबर तेरह, लोकसभा का उपाध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा एम थम्बीदुरई। क्वेश्चन नंबर चौदह, लोकसभा के महासचिव कौन है? तो उत्तर होगा स्नेहलता श्रीवास्तव। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, राज्यसभा के विपक्ष का नेता कौन है? तो उत्तर होगा गुलाम नबी आजाद। क्वेश्चन नंबर सोलह, भारत के महान्यायवादी कौन है? तो उत्तर होगा के के वेणुगोपाल।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, वायुसेना का अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा बी एस धनोवा। वायुसेना का अध्यक्ष बी एस धनोवा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, नौसेना का अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा सुनील लांबा। नौसेना का अध्यक्ष सुनील लांबा है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, थल सेना अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा बिपिन रावत। क्वेश्चन नंबर बीस, कैबिनेट सचिव कौन है? तो इसका उत्तर होगा प्रदीप कुमार सिन्हा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, एसबीआई के नए अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका उत्तर होगा रजनीश कुमार को। क्वेश्चन नंबर बाईस, आईबी का अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा राजीव कुमार। अगर हम आईबी की फुल फॉर्म की बात करें तो आईबी की फुल फॉर्म होती है इंटेलिजेंस ब्यूरो। क्वेश्चन नंबर तेईस, बीएसएफ का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा के के शर्मा। क्वेश्चन नंबर चौबीस, सीआरपीएफ का अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा राजीव राय भटनागर। सीआरपीएफ का अध्यक्ष राजीव राय भटनागर हैं। सीआरपीएफ की full form central reserve police force होती है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष कौन है? उत्तर होगा डेविड आर सिम्पिल या सिमहिल। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, इक्कीसवें विधि आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा बलवीर सिंह चौहान। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, राष्ट्रीय महिला आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा ललिता कुमार मंगलम। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, एल आई सी का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा Vijay Kumar Sharma. L I C life insurance corporation of India का अध्यक्ष विजय कुमार शर्मा है। क्वेश्चन नंबर उनतीस, आरबीआई का गवर्नर कौन है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का गवर्नर कौन है? तो उत्तर होगा उर्जित पटेल। क्वेश्चन नंबर तीस, लोक लेखा समिति का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा मल्लिका अर्जुन। क्वेश्चन नंबर इकतीस, सातवें वेतन आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा ए के माथुर। क्वेश्चन नंबर बत्तीस, चौदहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा why we Reddy. चौदहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष why we Reddy हैं, जो कि 31 मार्च 2020 तक अपने पद पर बने रहेंगे। क्वेश्चन नंबर तैंतीस, पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा एन के सिंह। पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष एन के सिंह है, जो कि 1 अप्रैल 2020 से 2025 तक अपने पद पर रहेंगे। क्वेश्चन नंबर चौंतीस, भारतीय क्रिकेट टीम का मुख्य कोच कौन है? तो इसका उत्तर होगा रवि शास्त्री। क्वेश्चन नंबर पैंतीस, आईसीसी का अध्यक्ष कौन है? तो उसका उत्तर होगा शशांक मनोहर।
आईसीसी का अध्यक्ष शशांक मनोहर है। आईसीसी की full form international cricket council होती है। क्वेश्चन नंबर छत्तीस, आईसीसी का डिप्टी चेयरमैन कौन है? तो उत्तर होगा इमरान ख्वाजा। क्वेश्चन नंबर सैंतीस, पाकिस्तान का प्रधानमंत्री कौन है? तो उत्तर होगा शाहिद खाकन अब्बासी। क्वेश्चन नंबर अड़तीस, सार्क का महासचिव कौन है? तो इसका उत्तर होगा अहमद हुसैन बी सियाल। सार्क का महासचिव अहमद हुसैन बी सियाल है। सार्क की सार्क की full form South Asian Association for Regional Cooperation होती है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, मानव संसाधन विकास मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा प्रकाश जावड़ेकर। क्वेश्चन नंबर चालीस, भारतीय ओलंपिक संघ का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा नरिंदर बत्रा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, संयुक्त राष्ट्र संघ का महासचिव कौन है? तो उत्तर होगा एंटोनियो गुतेरस। क्वेश्चन नंबर बयालीस, सेंसर बोर्ड का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा प्रसून जोशी। क्वेश्चन नंबर तिरालीस, जीएसटी ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो उत्तर होगा अमिताभ बच्चन। क्वेश्चन नंबर चवालीस, भारत के प्रधानमंत्री कौन है? तो उत्तर होगा नरेंद्र मोदी। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, भारत के वित्त मंत्री कौन है? तो उत्तर होगा अरुण जेटली। क्वेश्चन नंबर छियालीस, भारत के गृह मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा राजनाथ सिंह। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, भारत का जहाजरानी, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा नितिन जयराम गडकरी। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, भारत का पेयजल व स्वच्छता जल स्वच्छता मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा उमा भारती। भारत का पेयजल व स्वच्छता मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा उमा भारती। क्वेश्चन नंबर उनचास, भारत का वाणिज्य मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा सुरेश प्रभु, जो कि इससे पहले रेल मंत्री थे। क्वेश्चन नंबर पचास, भारत का स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है? तो उत्तर होगा जगत प्रकाश नड्डा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, भारत का महिला एवं विकास मंत्री कौन है? तो उत्तर होगा मेनका गांधी। क्वेश्चन नंबर बावन, भारत का उर्वरक एवं रसायन मंत्रालय संसदीय कार्य मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा अनंत कुमार। क्वेश्चन नंबर तिरपन, भारत का ग्रामीण विकास पंचायती राज मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा नरेंद्र सिंह तोमर। क्वेश्चन नंबर चौवन, भारत का कृषि मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा राधा मोहन सिंह। क्वेश्चन नंबर पचपन, भारत का कपड़ा मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा स्मृति ईरानी। क्वेश्चन नंबर छप्पन, भारत का इस्पात मंत्री कौन है? तो इसका उत्तर होगा चौधरी बीरेंद्र सिंह।
क्वेश्चन नंबर सत्तावन, इसरो का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका उत्तर होगा के सिवान को। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, भारत के वर्तमान विदेश सचिव कौन है? तो उत्तर होगा विजय केशव गोखले। क्वेश्चन नंबर उनसठ, फिक्की के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा रासेश शाह। क्वेश्चन नंबर साठ, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा देवेंद्र कुमार सिकरी। क्वेश्चन नंबर इकसठ, संगीत नाटक अकादमी के अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा श्री शेखर सेन। क्वेश्चन नंबर बासठ, आसियान का महासचिव कौन है? तो उत्तर होगा लीलू ओग मीन। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, भारतीय उद्योग परिसंघ के महानिदेशक कौन है? तो इसका उत्तर होगा नंद्रजीत बनर्जी। क्वेश्चन नंबर चौंसठ, राष्ट्रमंडल के महासचिव कौन है? तो इसका उत्तर होगा माननीय पैट्रिशिया। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, एशियाई विकास बैंक का अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा ताको हिको नाकाओ। क्वेश्चन नंबर छियासठ, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के प्रबंध निदेशक कौन है? तो इसका उत्तर होगा क्रिस्टीना लेमार्ड। क्वेश्चन नंबर सड़सठ, विश्व बैंक का अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा Jim Yong Kim. Jim Yong Kim विश्व बैंक का अध्यक्ष है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ, एसएससी के अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा असीम खुराना। क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, दिल्ली मेट्रो निगम का एमडी कौन है? तो इसका उत्तर होगा मांगू सिंह। दिल्ली मेट्रो निगम का एमडी कौन है? तो इसका उत्तर होगा मांगू सिंह। क्वेश्चन नंबर सत्तर, national stock exchange of India का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा अशोक चावला। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, डीआरडीओ के सचिव कौन है? तो उसका उत्तर होगा एस क्रिस्टोफर। डीआरडी की फुल फॉर्म क्या होती है? तो इसका उत्तर होगा defence research and development organisation. Question number बहत्तर, फीफा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो इसका उत्तर होगा Gianni Infantino. Gianni Infantino FIFA के वर्तमान अध्यक्ष हैं। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर, भारतीय महिला बैंक कार्यकारी निदेशक कौन है? तो इसका उत्तर होगा एस एम स्वाति। भारतीय महिला बैंक कार्यकारी निदेशक एस एम स्वाति हैं। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, एफसीआई का वर्तमान अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा योगेंद्र त्रिपाठी। एफसीआई की फुल फॉर्म क्या होती है? तो उत्तर होगा food corporation of India. Question number पिछहत्तर, ट्राई के अध्यक्ष कौन है? तो उत्तर होगा राम सेवक शर्मा। ट्राई के अध्यक्ष राम सेवक शर्मा है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।